नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम babloo वर्मा, paper hacker में आपका स्वागत है। आज जो देखने वाले हैं वो हमारा हो जाएगा बीए पार्ट वन का सेमेस्टर ये सेकंड है, ठीक है। हिस्ट्री का लेक्चर नंबर आपका सेवन रहने वाला है। ये एमसीक्यू क्वेश्चन को आपकी सीरीज चल रही है। अगर आपने पहले के सिक्स वीडियो नहीं देखे तो बिल्कुल देख लेना, ठीक है, क्योंकि अगर आप पहले के सम, आ, पहले के अच्छे प्रकार से देखे हुए होगे तो ये थोड़ी सी ट्रिक जो होंगी ना वो मिलती हुई होती हैं, क्योंकि पूरा के पूरा सीक्वेंस बाई चलते हुए आता है तो आपको जो याद करने में थोड़ी सहूलियत मिल जाएगी, ठीक है। तो बढ़ते हैं आज की ओर। आज जो रहने वाला है वो हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी के बारे में, क्योंकि हमने जलालुद्दीन खिलजी जो खिलजी वंश का प्रथम शासक था उसके बारे में हमने देख लिया था, ठीक है। आज जो देखेंगे वो क्या हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। तो पहली बात हम थोड़ी सी वही जानकारी है ना कि खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था, खिलजी वंश का अंतिम शासक कौन था। अगर बात करते हैं खिलजी वंश के प्रथम शासक की, खिलजी वंश का फर्स्ट शासक कौन था, खिलजी वंश का अंतिम शासक कौन था, कमेंट में फटाफट सभी को छाप देना है, ठीक है। तो बात करते हैं जो प्रथम प्रथम शासक हो जाता है वो हो जाता है जलालुद्दीन खिलजी। जलालुद्दीन खिलजी। अगर यही बात करें अंतिम शासक कौन था तो वह हो जाता है खुसरो खां या खुसरो शाह, ठीक है। खुसरो शाह भी देखने को मिलेगा और खुसरो खां भी देखने को मिलेगा। और एक नाम और होता है इसका, कभी कभी खुसरो खां और कभी कभी सुसरो शाह। सुसरो खां भी देखने को मिल सकता है और सुसरो शाह भी देखने को मिल सकता है। तो दोनों यहां से आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। ये अंतिम शासक एक ही नाम है, इसके चार प्रकार से नाम होते हैं, ठीक है। अंतिम शासक के खुसरो खां भी दे देगा, खुसरो शाह भी दे देगा, सुसरो खां भी दे देगा, सुसरो शाह भी दे देगा, ठीक है। तो ये प्रथम शासक और अंतिम शासक हमारे हो जाते हैं। और इसके कार्यकाल की बात करें तो खिलजी वंश का जो कार्यकाल होता है वो होता है गुलाम वंश कब से कब तक कब तक रहा था, 1206 से लेकर 1290 तक, 1290 तक। अब कौन आएगा, खिलजी वंश। खिलजी वंश कब से कब तक रहेगा, 1290 से लेकर 30 साल का कार्यकाल था, तो 1320 तक हमारा कौन रहेगा, खिलजी वंश रहने वाला है, ठीक है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर। इसको लिख लेना चाहे कहीं भी, देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखो, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। फर्स्ट क्वेश्चन रखा है अलाउद्दीन खिलजी ने हिंदुओं पर कौन सा कर लगाया था। अलाउद्दीन खिलजी सेकंड नंबर का है, उसका भतीजा हुआ करता था जलालुद्दीन खिलजी का, ठीक है, भतीजा और दामाद। ये अलाउद्दीन जलालुद्दीन खिलजी को मारकर।
बारह सौ छियानवे में जलालुद्दीन खिलजी को मारकर बारह सौ छियानवे में, बारह सौ छियानवे, बारह सौ छियानवे में ये गद्दी पर बैठता है, ठीक है। अपने ससुर को मारकर या अपने कह सकते हैं ये भतीजा था, अपने चाचा को मारकर गद्दी बैठता है बारह सौ छियानवे में। अब बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी ने हिंदुओं पर कौन सा कर लगाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने हिंदुओं पर कौन सा कर लगाया था? जकात, खिराज, जजिया या फिर टोल? तो बात करते हैं जो जजिया लगाया था वो मोहम्मद बिन कासिम ने स्टार्ट किया था सबसे पहले हिंदू पर लगाना, है ना, क्योंकि जो अरबी आक्रमणकारी सात सौ बारह ईस्वी में आया था, कौन? मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम सात सौ बारह में भारत आया था। उस समय जो सिंध का शासक हुआ करता था वो दाहिर हुआ करता था, ठीक है। तो वही है ये। तो जजिया कर तो इसने नहीं लगाया था, वो किसने लगाया था? मोहम्मद बिन कासिम ने स्टार्ट किया था। अब बात करते हैं खिराज, टोल, तो ये तो इसमें है नहीं, ठीक है, ये तो नहीं होंगे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जकात। जो अलाउद्दीन खिलजी है उसने हिंदुओं पर जो कर लगाया था वो कौन सा था? जकात था। इसने और भी लगाए थे, एक लगाया था गृह कर, एक गृह कर स्टार्ट किया था, ठीक है, एक चराई कर स्टार्ट किया था इसने। गृह कर और चराई कर बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई जकात, गृह कर और चराई कर ये किसने स्टार्ट किए थे? तो ध्यान रखना जलालुद्दीन खिलजी ने स्टार्ट किए थे, मगर हिंदुओं पर जो कर लगाया था वो जकात था। स्टार्ट तीनों किए थे, एक जकात भी था, एक गृह कर भी था और एक चराई कर भी था, ठीक है। आप बात करते हैं आगे, जो गृह कर हुआ करता था वो घरों झोपड़ियों पर लिया जाने वाला टैक्स था, और जो चराई कर था, जो जानवरों को चराया जाता था, उस पर भी जो अलाउद्दीन अलाउद्दीन खिलजी है वो टैक्स लिया करता था, ठीक है। अब बात करते हैं आगे की ओर। यहां देखा है अलाउद्दीन खिलजी ने भूपतियों से समस्त अधिकार छीन लिए थे, ये अधिकार उन्हें किसे वाप, किसने वापस दिए? क्योंकि अलाउद्दीन जो खिलजी खिलजी था, जो बड़े बड़े कह सकते हैं जमींदार हुआ करते थे, उनके पास जो जमी जमीन जो थी कह सकते हैं दान में दिया करते थे, ठीक है, उनको इसने छीन लिया था। अब वो देखा है यहां पर कि अलाउद्दीन खिलजी ने भू संपत्तियों से समस्त अधिकार छीन लिए थे, ये अधिकार उन्हें किसने वापस करवाए थे? गयासुद्दीन तुगलक ने, मोहम्मद तुगलक ने, फिरोज तुगलक ने या फिर बहलोल लोधी ने? राइट आंसर क्या होगा? ये खिलजी वंश का है। जलालुद्दीन अलाउद्दीन खिलजी किसका है? खिलजी वंश का है। इसके बाद कौन सा वंश आएगा? तुगलक वंश। तो तुगलक वंश का जो प्रथम शासक होगा वो इनके जो अधिकार हैं जो कह सकते हैं भूपतियों के जो अधिकार हैं वो वापस दिला देता है। तो तुगलक वंश का प्रथम शासक कौन था वह आपको याद होना चाहिए, वह हो जाता है गयासुद्दीन तुगलक। तो गयासुद्दीन तुगलक जैसे ही तुगलक वंश की स्थापना करता है तो ये सारे के सारे भूपतियों के समस्त अधिकार हुआ करते थे जो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा छीन लिए गए थे, ये वापस कर देता है। अब बात करते हैं आगे की ओर। यहां दे रखा है दाग ओ हुलिया। दाग ओ हुलिया प्रणाली के को अलाउद्दीन खिलजी ने प्रारंभ किया था, इसे किस सुल्तान ने बंद किया था ये आपको बताना है। दाग ए हुलिया क्या होता है? दाग ए हुलिया उसे कहा जाता है जैसे ये अपनी सेना कह सकते हैं सबसे विशाल सेना का निर्माण करता है कौन? अलाउद्दीन खिलजी। सबसे विशाल सेना का निर्माण करता है अलाउद्दीन खिलजी, क्योंकि अरबों का आक्रमणकारी, अरबों का आक्रमण उस समय बहुत ज्यादा होता है अलाउद्दीन खिलजी के समय में, ठीक है। तो ये क्या करता है, एक दाग ओ हुलिया नामक एक प्रथा चलाता है जिसमें सभी सैनिकों का हुलिया बनाया जाता है। सभी सैनिकों का हुलिया बनाया जाता है कि यह हमारा सैनिक है या किसी और का सैनिक है, है ना, ये हमारा सैनिक है या फिर किसी और का सैनिक है। तो ये किसने चलाई थी? अलाउद्दीन खिलजी ने चलाई थी। अब दे रखा है कि दाग ए हुलिया प्रणाली को अलाउद्दीन खिलजी ने प्रारंभ किया, इसे किस सुल्तान ने बंद किया, ये आपको बताना है। पहले दे रखा है मोहम्मद तुगलक ने, सिकंदर लोदी ने, बहलोल लोदी ने, या फिरोज शाह तुगलक ने। राइट आंसर क्या होगा? जो दाग ए हुलिया है इसे समाप्त कौन करेगा? लोधी वंश का प्रसिद्ध शासक, प्रथम नहीं है, प्रसिद्ध शासक कौन? सिकंदर लोदी, ठीक है। लोधी वंश का जो प्रसिद्ध शासक हुआ करता था सिकंदर लोधी, ये क्या करता है, जो दाग ओ हुलिया प्रथा चलाई थी अलाउद्दीन खिलजी ने सैनिकों के लिए, उसे ये बंद करवा देता है, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने और भी चलाए थे, एक हो जाता है घोड़े दागने की प्रथा, घोड़े दागने की प्रथा ये चलाता है, ठीक है। स्थायी सेना का निर्माण करता है, आ रहा है ना, बिल्कुल, स्थायी सेना का ये निर्माण करता है और दागो हुलिया भी चलाता है और बाजार नियंत्रण कार्यवाही करता है, बाजार नियंत्रण कार्यवाही भी यही करता है, ठीक है। अब बात करते हैं आगे की ओर। यहां देखा है कन्नौज के समीप स्वर्गहारी नामक नगर किस की स्थापना किसने की थी, ये आपको बताना है। पहला दे रखा है कुतुबुद्दीन ऐबक ने, इल्तुतमिश ने, अलाउद्दीन खिलजी ने या फिर मोहम्मद तुगलक ने। राइट आंसर क्या होगा? कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश का कुतुब मीनार का निर्माण करवाया, खत्म।
ठीक है, बात करते हैं इल्तुतमिश, कुतुब मीनार को पूरा करवाया, खत्म। अब ये दो तुम्हारे बच जाते हैं, एक हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी और एक होता है मोहम्मद तुगलक। तो राइट आंसर क्या होगा? कन्नौज के समीप स्वर्गहारी नामक नगर की स्थापना किसने की थी? ये की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी ने इसकी स्थापना की थी। भाई देखा है वह कौन सा सुल्तान था जिसने वार्षिक कर के बदले इकताओं के बच्चे को, इकताओं के बच्चे को स्वीकार किया गुलामों के रूप में? यह कौन हो जाता है? बहुत ही इंपोर्टेंट है। वह कौन सा सुल्तान था, ऐसा कौन सुल्तान था जिसने वार्षिक जो कर लिया करता था, अगर वे लोग कर नहीं दिया पा, दे पाते थे तो उनके जो बच्चे हुआ करते थे उनको गुलामों के रूप में ये ले लिया करता था। तो वह कौन था? पैद रखा है मुबारक खिलजी, दूसरा फिरोज तुगलक, तीसरा हो जाता है मोहम्मद तुगलक, चौथा है इब्राहिम लोदी। राइट आंसर क्या होगा? कमेंट में छाप दो। तो बात करते हैं वार्षिक कर के बदले इकताओं के अगर पैसे नहीं थे तो बच्चों को गुलाम के रूप में ये ले लिया करता था। तो वह कौन था? अब बच्चों को लेगा तो बच्चे क्या करेंगे? भी रोएंगे। तो रोना देखो कहां पर है, रो फिरो है ना, तो यहां पर कौन जाएगा? फिरोज तुगलक था जो बच्चों को गुलामों के रूप में कर के रूप मतलब कर के बदले बच्चों को गुलामों के रूप में अपने यहां पर ले लिया करता था। वह कौन था? फिरोज, फिरोज तुगलक। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है अलाउद्दीन खिलजी के पिता, अलाउद्दीन खिलजी के पिता कौन थे? ये हमने पहली वीडियो में देख रखा है। पहले देखा है अलाउद्दीन, फिर शिहाबुद्दीन या रुकनुद्दीन, या दे रखा है तुम्हारा अबुल मुजफ्फर। राइट आंसर क्या होगा? अलाउद्दीन खिलजी के पिता कौन थे? हमने कल भी देखा था क्या, सिहाउद्दीन। कैसे? क्योंकि अलाउद्दीन में हमने तीन निकाला था, क्योंकि पहले तीन दे रखा है, इसमें भी ला से भी तीन बन जाता है। ठीक है, क्योंकि आ का जो पहले होता है वो तीन के आकार का होता है, तीन निकालेंगे तीन, तीन से क्या बनेगा? तीन से बनेगा हा, तो यहां पर देखो हा बनेगा, तो शिहाबुद्दीन बिल्कुल आपको याद रहेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है अलाउद्दीन खिलजी ने दो मंगोलों आक्रमण विफल किए थे। अलाउद्दीन खिलजी ने दो मंगोल आक्रमण विफल किए थे, वह कौन कौन से किए थे ये आपको बताना है। बानवे चौरानवे के तो जलालुद्दीन वाले याद करने थे। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी ने दो मंगोल आक्रमण विफल किए थे, वह कौन से थे ये आपको बताना है। बारह सौ सत्तानवे, बारह सौ निन्यानवे, बारह सौ अट्ठानवे, बारह सौ निन्यानवे, बारह सौ छियानवे, बारह सौ सत्तानवे, बारह सौ चौरानवे, बारह सौ पचानवे। तो चौरानवे में तो था ही नहीं है, है ना, क्योंकि ये कब से बनता है? छियानवे से, तो ये तो खत्म हो गया।
फिर देखो निन्यानवे निन्यानवे, लगातार तो युद्ध करेगा नहीं, ये बस याद रखना है इसमें कि लगातार युद्ध नहीं करेगा, ठीक है। तो अट्ठानवे निन्यानवे भी खत्म हो जाएगा और छियानवे सत्तानवे भी खत्म हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सत्तानवे और निन्यानवे, एक वर्ष के बाद युद्ध करेगा, ठीक है, एक वर्ष के बाद युद्ध करेगा। तो बारह सौ सत्तानवे और बारह सौ निन्यानवे, ठीक है, ये दो युद्ध हुए थे जिनको किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने दो मंगोल आक्रमणों को विफल किया था, क्योंकि ये छियानवे में बैठा, सत्तानवे में युद्ध हुआ, विफल कर दिया, अट्ठानवे में, अट्ठानवे में फिर खामोश हो गए ये लोग मंगोल, फिर निन्यानवे में फिर आए, फिर इसे विफल कर दिया। इस प्रकार से याद कर सकते हैं, ठीक है। आगे दे रखा है नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है अलाउद्दीन खिलजी उत्तर भारत की विजय में प्रमुख सहयोगी था। जब अलाउद्दीन खिलजी उत्तर भारत की विजय करने गया था उस समय इसका सहयोगी कौन था, ये आपसे पूछ रखा है। पहले देखा है उलूग खां, नुसरत खां और वह दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर थोड़े से कंफ्यूज आप हो सकते हो क्योंकि यहां पर उलूग खां दे रखा है। उलूग खां की उपाधि किसे दी गई थी, ये उपाधि नहीं पूछ रखा है, सिर्फ नाम है, ध्यान रखना। उलूग खां वैसे तो बलबन को कहा जाता है, ठीक है। उलूग खां की जो उपाधि दी गई थी वो बलबन को दी गई थी, मगर यहां दे रखा है अलाउद्दीन खिलजी को कि उत्तर भारत का विजय में प्रमुख सहयोगी कौन था, तो उलूग खां भी हो जाता है और नुसरत खां भी हो जाता है। इस प्रकार से राइट आंसर होगा वो हो जाएगा और वाह दोनों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है सुल्तान बनने के पहले अलाउद्दीन खिलजी कहां का सूबेदार था? सुल्तान बनने के पहले अलाउद्दीन जो खिलजी था वो कहां का सूबेदार हुआ करता था, आपको बताना है। दुआब क्षेत्र का, कड़ाबा मानिक का, या दे रखा है तुम्हारा कटेहर का, या फिर चित्तौड़ का। राइट आंसर क्या होगा? देखो बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी की, तो उससे पहले पहला जो हुआ करता था शासक खिलजी वंश का वो था जलालुद्दीन खिलजी। जलालुद्दीन खिलजी भी कहाँ का था? ये भी कड़ा का सूबेदार हुआ करता था। कड़ा का मानिकपुर जो स्थित है वहां का सूबेदार हुआ करता था कौन? अला जलालुद्दीन खिलजी। जलालुद्दीन खिलजी की हत्या अलाउद्दीन खिलजी कहाँ करता है? कड़ा में ही करता है। कहां पर? कड़ा मानिकपुर में ही जलालुद्दीन खिलजी की अपने चाचा की या अपने ससुर की हत्या का हत्या अलाउद्दीन खिलजी कहाँ करता है? कड़ा में करता है, कड़ा मानिकपुर। और कड़ा मानिकपुर वर्तमान में कहाँ पे है? तो बात करें प्रयाग में है। कहां पर? प्रयागराज में स्थित है, ठीक है, Allahabad. Right answer option number बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है, रानी पद्मिनी की कहानी का वर्णन किसने किया है? रानी पद्मिनी का, पद्मिनी की कहानी का वर्णन किसने किया है? रसखान ने, जायसी ने, रहीम ने या फिर कबीर ने?
तो साखी शब्द रमैनी यही है कबीर की, बाकी तो कुछ है नहीं। रसखान की कौन कौन सी है? वाटिका हो जाती है, हाँ, और रसखान की यहाँ बहुत सारी, मगर ये तो नहीं है, रहीम की भी नहीं है ये तो। तो बात करते हैं राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगी जायसी की, ठीक है, किसकी हो जाएगी? जायसी की रहने वाली है। रानी पद, आ, पद्मा, रानी पद्मिनी, ठीक है, रानी पद्मिनी की कहानी का वर्णन किसने किया है? तो वह किया है जायसी ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां दे रखा है नेक्स्ट क्वेश्चन, जलालुद्दीन का अलाउद्दीन खिलजी से क्या संबंध था? देखो पूछ लिया गया, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा, चाचा का, भतीजा का, भाई का या फिर मित्र का? तो जलालुद्दीन खिलजी बहुत बार मैंने रिपीट कर दिया, कौन था? चाचा भी था, चाचा ना दे तो ससुर दे देगा, क्या था? ससुर। क्योंकि जलालुद्दीन खिलजी ने अपनी बेटी की शादी किससे की थी? अलाउद्दीन खिलजी से की थी। अलाउद्दीन खिलजी कौन था? जलालुद्दीन खिलजी का सेनापति था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां दे रखा है अलाउद्दीन खिलजी सुल्तान घोषित किया गया। जो अलाउद्दीन खिलजी था, अलाउद्दीन खिलजी पूछ रखा है, अलाउद्दीन खिलजी सुल्तान घोषित किया गया कब? तो हमने आपको बता रखा है कब, छियानवे में। तो अट्ठानवे में तो होगा नहीं, यहां पर निन्यानवे है, निन्यानवे भी नहीं होने वाला। बीस जुलाई उन्नीस सौ छियानवे, बीस जुलाई बारह सौ छियानवे या बीस अगस्त बारह सौ छियानवे, अब छियानवे में कंफ्यूज है ना, तो याद रखना अलाउद्दीन से पहले कौन आया था? जलालुद्दीन। जलालुद्दीन में पहला वर्ड क्या था? जा, ठीक है, तो जा से आपको देखना है जला कब, जुलाई में। तो 20 जुलाई बारह सौ छियानवे में जलालुद्दीन इससे पहले आया था, जो जा देखना है आपको, जा कहां पर है? जुलाई में, ठीक है। तो 12 जुलाई, क्योंकि जलालुद्दीन, जलालुद्दीन पूरा पढ़ो, जलालुद्दीन, जा और ला देखने को मिलेगा, तो जा और ला यहां पर देखने को मिलेगा, क्योंकि जून में भी जा देखने को मिल सकता है, जनवरी में जा देखने को मिलेगा, मगर टोटल पढ़ो जलालुद्दीन, जा और ला, जा और ला कहां पे है? जुलाई में। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, 20 जुलाई बारह सौ छियानवे में अलाउद्दीन कहां बैठता है? गद्दी पर बैठता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां दे रखा है देवगिरी का शासक कौन था? जो देवगिरी थी उसका शासक कौन था? चौहान, यादव, तुर्क या फिर खिलजी? तो हमने पहले भी देख रखा है कि जो देवगिरी था उसका शासक कौन था? यादव था, और ये हमने नाम भी उसका देखा था, ठीक है, इससे पहले वाली वीडियो में। आगे दे रखा है पांड्य राज्य की राजधानी थी, कोई जयदेव नाम से था, है ना, ना राजा।
राजा कोई इंद्र नाम से था वो, क्योंकि यहां पर दा हमने ट्रिक निकाली थी ना देवगिरी वाली, हाँ याद था, ठीक है, दा दा नाम से था वो भी। आगे देखिएगा, यहां रखा है पांड्य राज्य की राजधानी थी। पांड्य राज्य की राजधानी क्या थी आपको बताना है, द्वार समुद्रम, चंदेरी, उज्जैन या फिर कन्नौज। पांड्य राज्य की राजधानी क्या थी? तो यह हो जाती है द्वार समुद्रम, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। कुछ तो गड़बड़ हुआ है ना, दीवानी मुस्तक राज विभाग, रुकिएगा थोड़ा सा, कुछ प्रॉब्लम है, कोई बात नहीं, आगे चले गए थे, ठीक है। बताएगा राइट आंसर क्या होगा। मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी शासक में किस पद पर था? जब मलिक काफूर था, मलिक काफूर जो था अलाउद्दीन खिलजी के शासन में किस पद पर था यह आपको बताना है। वजीर था, अमीर था, सरदार था, सेनापति था। मलिक काफूर था कौन यह आपको बताना है। मलिक काफूर कौन था तो बताइएगा। बात करते हैं मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी शासन में किस पर था? तो मलिक काफूर जो था, कह सकते हैं यही मालिक मलिक काफूर जो था वो कोहिनूर लेके आया था, है ना, आपको पता होगी। तो मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी शासन में किस पद किस पद पर था? तो वजीर बिल्कुल नहीं, सरदार होगा बिल्कुल नहीं, ना ही अमीर होगा। ये अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था। कौन? अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था। ये दक्षिण भारत की विजय करने के लिए भेजा जाता है देवगिरी में। बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी शासन प्रणाली को क्या रूप प्रदान किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी शासन प्रणाली को कौन सा रूप प्रदान किया था यह आपको बताना है। कठोर, उदार, संतुलित या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। क्योंकि आपको पता है जो अलाउद्दीन खिलजी है वो क्या करता है, स्थायी सेना का गठन करता है और आपको हुलिया वाली वो प्रथा चलाता है सैनिकों के लिए, इससे पहले देखी थी, है ना। क्यों क्यों चलाता है ये? क्योंकि जो मंगोल जो हैं वो हमारे राज्य में ना घुस सकें, ठीक है। तो इसकी जो कह सकते हैं कैसी थी, वो थी कठोर नीति। कैसी नीति थी? कठोर नीति थी, ठीक है। तो ये क्या हो जाती है भाई, कठोर नीति हो जाती है ना। कैसी? कठोर थी। क्यों थी ये मैंने आपको बता दिया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सारे की सारे अगर ध्यान से देखोगे तो सब राइट लगाओगे, ठीक है। बात करते हैं आगे, अगर कंटिन्यू आप बने रहोगे तो एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है। बात करते हैं रामचंद्र देव कौन थे। जो रामचंद्र देव थे वे थे कौन, ये आपको बताना है। है देवगिरी के प्रथम शासक, देवगिरी के द्वितीय शासक, अलाउद्दीन के मंत्री, या फिर हो जाता है सरदार। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गर्मी बहुत पड़ रही है। कौन थे?
रामचंद्र देव कौन थे? रामचंद्र देव, पहले जो रामचंद्र देव थे कह सकते हैं वो कौन थे? यादव थे, वो फर्स्ट थे। अब ये रामचंद्र देव आ गए, पहले रामचंद्र इंद्र के नाम से ऐसे कुछ थे, ठीक है, वो पहले थे। अब ये हो जाते हैं देवगिरी के सेकंड, क्योंकि देव से लगा देना दो, दा से देव और दा से दो। रुको रुको रुको, सिर्फ रामचंद्र थे पहले, कौन थे? सिर्फ रामचंद्र, है ना। पहले कौन थे? सिर्फ रामचंद्र थे, जो प्रथम शासक हो जाते हैं कहाँ के? देवगिरी के। अब रामचंद्र देव आते हैं, दा से देव और बढ़ गया, तो ध्यान रखना ये कौन से हैं? द्वितीय शासक हो जाते हैं, ठीक है। इस प्रकार से याद करना इसके लिए, क्योंकि दोनों के दोनों आपको याद रहने वाले हैं। फिर सिर्फ एक दे चंद्र रामचंद्र हो, सिर्फ राम राजा रामचंद्र हो, राजा होगा टोटल पहले का हुआ, राजा रामचंद्र हो यहां पर, तो कौन होंगे? ये प्रथम शासक हो जाएंगे। अगर वही दे राजा रामचंद्र देव कौन थे, तो ये हो जाते हैं देवगिरी के द्वितीय शासक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है अलाउद्दीन खिलजी का जन्म वर्ष बारह सौ छियासठ ईस्वी में कहां हुआ था? इनका जन्म कहां हुआ था आपको बताना है। पानीपत में, सिरसा में, सरमौर में या फिर सोनीपत में। राइट आंसर क्या होगा? अलाउद्दीन खिलजी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था सिरसा में। कब हुआ था भाई? सिरसा में इनका जन्म हुआ था। आगे बढ़ते हैं, अलाउद्दीन खिलजी ने अपना राज्याभिषेक कब करवाया था वो आपको याद करना है, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने अपना राज्याभिषेक कब करवाया था? तो ये मैंने आपको बता रखा है, नब्बे में पांच साल का कार्यकाल अलाउद्दीन जलालुद्दीन खिलजी का, छठे में कौन बनेंगे? अलाउद्दीन। तो नब्बे से छियानवे, अब बाईस दो अक्टूबर दे दिया तो ये तो गलत है, है ना, ये फिर गलत हो गया। तो दो अक्टूबर यहां पर नहीं होगा, यहां पर हो जाएगा बीस जुलाई। कौन? बीस जुलाई, एक ही याद रखना, बीस जुलाई बस, ठीक है, बीस जुलाई बारह सौ छियानवे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है अलाउद्दीन खिलजी का सल्तनत का समुद्रगुप्त किसने कहा है? अलाउद्दीन खिलजी को खिलजी वंश का समुद्रगुप्त, सल्तनत का समुद्र समुद्रगुप्त किसने कहा है, ये आपको बताना है। अलाउद्दीन खिलजी को सल्तनत का समुद्रगुप्त किसने कहा है? नैलपूल ने, एल्फिंस ने, एल्फिंस्टन ने, अमीर खुसरो ने या फिर इसामी ने? राइट आंसर क्या होगा? अलाउद्दीन खिलजी को सल्तनत का समुद्रगुप्त किसने कहा है? तो ये कहा है किसने? नैल पुल ने। कैसे याद करेंगे? पुल है ना, पुल समुद्र बना हुआ होगा बिल्कुल, तो नैल पुल, तो किसने? लैन पुल ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहां देखो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, मध्यकालीन भारत के राजनीतिक इतिहास का आरंभ अलाउद्दीन खिलजी से होता है, यह कथन किसका है? आपको पता है अलाउद्दीन खिलजी बहुत ही बड़ा कह सकते हैं, एक बहुत ही बुद्धिमान शासक था। कौन था? बुद्धिमान शासक। इसीलिए इसे खिलजी वंश का प्रसिद्ध शासक कहा जाता है। ये अपनी सेना में बहुत बड़ा विस्तार करता है, एक प्रकार से कह सकते हैं ना, बहुत बड़ी सेना तैयार करता है जो मंगोलों से आक्रमण से बच सके। और ये बहुत सारे टैक्स लगाता है, बहुत सारे टैक्स। पहले एक बटा तीन लिया करते थे, कौन? एक बटा तीन लूट का सामान राजा लिया करते थे, एक बटा चार होगा, एक बटा चार, एक बटा चार लूट का सामान लिया करते थे राजा। मगर जब ये आया अलाउद्दीन खिलजी, इसने क्या कर दिया? तीन बटा चार कर दिया इसके लिए। कितने? तीन बटा चार। अब चार में से तीन हिस्सा कौन लिया करता था? अलाउद्दीन खिलजी लिया करता था लूट के सामान से। अगर कोई दूसरा देश दूसरे राज्य को लूटते थे तो उसका तीन बटा चार, मतलब चार में से तीन किसे मिलते थे? राजा अलाउद्दीन के लिए। और जो चार में, चार में से तीन मिलते थे राजा अलाउद्दीन के लिए, एक जो बचता था वो प्रजा रखती थी। मगर पहले के जो राजा हुआ करते थे वो एक बटा चार के हिसाब में देते थे। चार में से एक जो था राजा के लिए मिलता था और तीन जो बचते थे वो प्रजा रखती थी। इसने बहुत बड़ा कर भी बहुत सारे बढ़ा दिए, है ना, कर भी बहुत सारे लगा दिए इसने। जैसे जकात हो गया तुम्हारा वाला, ठीक है, जैसे आ, कह सकते हैं पढ़ा था ना इससे पहले, जकात हो गया जो हिंदू पर लगाया गया था, गृह कर भी इसने लगाया था, जो घर के कर थे उन पे भी लगा दिया, ठीक है, चराई कर भी लिए। तो ये ज्यादा से ज्यादा सेना को बढ़ाना चाहता था और अपने राज्य को कह सकते हैं सुरक्षित रखना चाहता था। मान सकते हैं कि इससे प्रजा परेशान थी, मगर फिर भी ये प्रजा की देखभाल के लिए सारा कुछ करता था और अपने साम्राज्य का विस्तार करने के लिए। यहाँ पर राइट आंसर हो गया ना, नहीं हुआ है। तो बात करते हैं मध्यकालीन भारत में राजनीतिक ऐतिहासिक का प्रारंभ अलाउद्दीन खिलजी से है, ये किसने कहा है, ये आपको बताना है। तो ये किसने कहा है? तो ये कहा है मोहम्मद हबीब ने। किसने? मोहम्मद हबीब ने। इसकी टेक्निक्स को आपको याद करना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, अलाउद्दीन खिलजी के साथ सुल्तान का साम्राज्य बाद प्रारंभ होता है, किसने कहा है? अलाउद्दीन खिलजी के साथ सुल्तान का साम्राज्यवाद प्रारंभ होता है, ये किसने कहा है? क्योंकि मैन सुल्तान तो यही था जो अपने राज्य के लिए बचाना चाहता था, राज्य के लिए कुछ करना चाहता था, इसीलिए अलाउद्दीन खिलजी के साथ सुल्तान का साम्राज्यवाद प्रारंभ हुआ है, ये कहा गया है। ये किसके द्वारा कहा गया है, ये आपको बताना है। पहले रखा है हेनरी इलियट को, स्मिथ द्वारा, अमीर खुसरो द्वारा, या फिर दे रखा है बुलजेल हैक द्वारा। राइट आंसर क्या होगा?
बताएगा। देखो अमीर खुसरो तो होगा नहीं, मानते हैं इसके साम्राज्य में रहा था मगर अमीर खुसरो होगा नहीं। हेनरी लिटी, हेनरी लिटियट या फिर स्मिथ, स्मिथ भी नहीं होगा। तो राइट आंसर क्या होगा, क्या हो जाएगा? वेल्जले, सॉरी वुलजले हैगने, ठीक है, वुलजले हैगने ये कहा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये कुछ अटपटे क्वेश्चन है, इसकी ट्रिक बना के इसने क्वेश्चन आप याद कर लेना, ठीक है। एक दो क्वेश्चन मतलब चार से पांच क्वेश्चन ही होंगे, वही आपको दिए, बाकी सारे के मैंने याद कराई दिए। आगे बढ़ते हैं, देखा है बर्नी ने किसे युग का क्या कहा है? रुस्तम कहा है। बर्नी ने किसे युग का रुस्तम कहा है? किसको कहा है? पहले दे रखा है जफर खां को, नुसरत खां को, अलप खां को, या फिर अलमास बेग को। राइट आंसर क्या होगा? युग का रुस्तम किसे कहा है ये आपको बताना है। युग का रुस्तम किसे कहा है ये आपको बताना है। वर्नी, युग का रुस्तम, हाँ ठीक है, किसे कहा है? जफर खां को कहा गया है। किसको? जफर खां को कहा गया है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। इसकी भी कोई ट्रिक मैंने नहीं बनाई है, ठीक है। बात करते हैं आगे। यहां देखा है अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी ने अपना पहला वजीर किसको बनाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने अपना पहला वजीर किसको बनाया था ये आपको बताना। पहले रखा है मीर बक्की को, जफर खां को, या फिर ख्वाजा खातिर को, या दे रखा है तुम्हारा अलमास बेग को। राइट आंसर क्या होगा? अलाउद्दीन खिलजी ने अपना पहला वजीर किसको बनाया था? जो अपना वजीर बनाया था वो बनाया था ख्वाजा खातिर को, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नियंत्रण करी थी, तो बाजार में क्या होगा? खाने का सामान, तो याद रखना ख्वाजा खातिर, ठीक है, ख्वाजा की खातिर के लिए। तो बिल्कुल राइट आराम से रहेगा कि वजीर किसको बनाया? ख्वाजा खातिर को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अलाउद्दीन खिलजी ने किसके नेतृत्व में एक सेना जालौर भेजी थी? अलाउद्दीन खिलजी ने किसके नेतृत्व में एक जो सेना की टुकड़ी थी वो जालौर भेजी थी? राइट आंसर क्या होगा? मूंग खां, शाह तुर्कान, जफर खां या फिर गुल्ले बिहिस्त। राइट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा जफर खां के नेतृत्व में। किसके? जफर खां के नेतृत्व में अलाउद्दीन खिलजी ने एक सेना की टुकड़ी कहां भेजी थी? जालौर भेजी थी। ठीक, कहां पर? जालौर भेजी थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर शाह हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़िएगा।
इसे याद कर सकते हो। जालौर में आपको जा देखने को मिलेगा और यहां पर भी जा देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दक्षिण भारत में मलिक काफूर ने किस स्थान को अपना मुख्यालय बनाया था? जब दक्षिण भारत में गया था कौन? मलिक काफूर, जो जला, जो अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति हुआ करता था। इसने अपना मुख्यालय कहां बनाया? आपको दे रखा है देवगिरी में, होयसोल में, द्वार समुद्र में या फिर जालौर में। राइट आंसर क्या होगा बताइएगा? इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ठीक है। तो आपको पता है, मैंने बताया था ना कि जब मलिक काफूर था उसको अलाउद्दीन खिलजी ने कहां भेजा था? देवगिरी में भेजा था। कहां पर? देवगिरी में भेजा था। ये मैंने एक बार और भी रिपीट कर रखा है। आगे बढ़ते हैं। अलाउद्दीन खिलजी का समकालीन होयसल शासक कौन था? समकालीन होयसल शासक कौन था ये आपको बताना है। दे रखा है वीर बल्लाभ तृतीय, रामचंद्र देव, या फिर कृष्ण तृतीय द्वितीय, या फिर भास्कर प्रथम। होयसल शासक कौन था? देखो मुझे पता है कृष्ण द्वितीय यहां पर नहीं होंगे, ना ही होंगे भास्कर प्रथम। या तो रामचंद्र हमने पढ़ा है, रामचंद्र कहाँ के हैं? रामचंद्र कहाँ के हैं? देवगिरी के। तो ये तो होंगे नहीं, क्योंकि पूछ रखा है होयसल शासक। तो होयसल शासक कौन हो जाएगा? वीर बल्लाल तृतीय। कौन था? वीर बल्लाल तृतीय, क्योंकि रामचंद्र मत लगाना, रामचंद्र कहाँ के हैं? देवगिरी के, ठीक है, यादव वंश का था फर्स्ट। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है अलाउद्दीन खिलजी ने किस विजय के बाद बाजार व्यवस्था को लागू किया था? देखो बाजार व्यवस्था, बाजार नियंत्रण, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने किस विजय के बाद बाजार व्यवस्था को लागू किया था? पहले देखा है मालवा, देवगिरी, जालौर या फिर चित्तौड़। किसकी विजय के बाद बताइएगा। इसका मतलब कह सकते हैं बाजार व्यवस्था पर नियंत्रण, या कह सकते हैं बाजार व्यवस्था को लागू क्यों करेंगे? क्योंकि भाई वहां की जो महंगाई होगी वो रिकॉर्ड तोड़ देगी, है ना। महंगाई जो होगी वो रिकॉर्ड तोड़ देगी, तो तोड़ से याद रखना कौन सा? चित्तौड़, है ना। तोड़ से याद क्या रखना है? चित्तौड़। जब अलाउद्दीन खिलजी चित्तौड़ से जीतकर चित्तौड़ जीत लिया था तब इन्होंने बाजार व्यवस्था को लागू किया था, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा? चित्तौड़। बाजार की जो महंगाई है वो रिकॉर्ड तोड़ जाएगी। तो इस प्रकार से याद आपको रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं। अलाउद्दीन खिलजी की बाजार व्यवस्था का वर्णन किस पुस्तक में मिलता है? अलाउद्दीन खिलजी की बाजार व्यवस्था का वर्णन किस पुस्तक में मिलता है, ये आपसे पूछ रखा है। बाजार व्यवस्था का वर्णन पहला दे रखा है बादशाह नामी, या दे रखा है अकबर नामा, तारीख ए फिरोज शाही, या फिर तहकीक हिंद। राइट आंसर क्या होगा? तारीख ए फिरोज शाही।
हाँ ठीक है भाई, राइट बताओ, अलाउद्दीन खिलजी की बाजार व्यवस्था का वर्णन किस पुस्तक में मिलता है? तो बाजार, बाजार से कैसे याद करें, बाजार, बाजार आपको पता है कि हफ्ते में या हफ्ते में या महीना में कह सकते हैं कोई तारीख कोई तो लगती है कि भाई सात दिन बाद या दो दिन बाद, है ना, हर दो दिन के बाद लगेगी, ये होगी ना तारीख, तारीख मिनिमम होती है। तो बिल्कुल आपको तारीख से याद रहेगा कौन सा, तारीख ए फिरोज शाही, कौन सा, तारीख ए फिरोज शाही। और ये किसकी है, बर्नी की है, किसकी, बर्नी की हो जाती है, ध्यान रखना। और ये पुस्तक जो है वो किसकी है, बर्नी की हो जाती है, तारीख ए फिरोज शाही, जो कि बाजार व्यवस्था के वर्णन के बारे में हमें बताती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अलाउद्दीन खिलजी के किस सेनापति को हजार दीनारी कहा जाता है? जो अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति हुआ करता था, हजार सेनापति था, उसके लिए हजार दीनारी कहा करते थे, वह था कौन, ये आपको बताना है। मलिक काफूर, जफर खां, नुसरत खां या फिर अलमास बेग। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। अलाउद्दीन खिलजी के किस सेनापति को हजार दीनारी, हजार दीनारी कैसे याद करें भाई कि हजार दीनारी कहा जाता होगा किसके लिए? तो याद रखना मलिक काफूर के लिए। अब ट्रिक से कैसे याद करें कि इसी के लिए कहा जाता था, तो जो मलिक काफूर था वो क्या लेके गया था भाई, कोहिनूर, है ना। तो कोहिनूर मतलब हजार दीनारों में भी नहीं खरीदा जा सकता, तो इस प्रकार से याद रहेगा मलिक काफूर। आगे बढ़ते हैं, देखा है दीवाने मुस्तखराज विभाग की स्थापना किसने की थी? दीवाने मुस्तखराज विभाग की स्थापना किसने की थी? ये दीवाने मुस्तखराज था क्या? ये था बाजार पर नियंत्रण करने वाला एक कह सकते हैं विभाग, ठीक है, बाजार पर नियंत्रण करने वाला एक विभाग था। बाजार पर नियंत्रण करने वाला जो विभाग बनाया था जलाल अलाउद्दीन खिलजी ने, वो कौन सा था? दीवान ए मुस्तखराज। विभाग की स्थापना किसने की थी? इल्तुतमिश ने? बिल्कुल नहीं। बलबन ने? बिल्कुल नहीं। रजिया ने? बिल्कुल नहीं। किसने भाई? अलाउद्दीन खिलजी ने इसकी स्थापना की थी, है ना। अलाउद्दीन खिलजी ने इसकी स्थापना की थी। दीवान ए रियासत, ये कौन सी है? दीवान ए मुस्तखराज। थोड़ा सा रुकना, थोड़ा सा थोड़ा सा दीवान मुस्तखराज, हाँ ठीक है, ये बाजार से ही संबंधित था, ठीक है। दीवान मुस्तखराज भी किस संबंधित था? बाजार से ही संबंधित था, ठीक है। दीवान ए मुस्तखराज, दीवान मुस्तखराज, यही होगा, ठीक है ठीक है ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और भी बाजार से संबंधित थे, बाजार से और भी बहुत सा बहुत जो विभाग थे वो भी संबंधित थे, ठीक है, वो हम लास्ट में देखेंगे। लास्ट में थ्योरी वाइज थोड़ा सा संदेशन रहेगा, जो यहाँ से कुछ क्वेश्चन बच जाएंगे वो थ्योरी में थ्योरी में आपके देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो बात करते हैं आगे, दे रखा है नेक्स्ट क्वेश्चन, दे रखा है अलाउद्दीन खिलजी की बाजार व्यवस्था को बाबा बाजार व्यवस्था की आलोचना करते हुए किसने कहा कि एक ऊंट एक जीतल, एक ऊंटल एक जीतल का था, लेकिन वह एक जीतल किसके पास था, ये किसने कहा है? अलाउद्दीन खिलजी की बाजार व्यवस्था की आलोचना करते हुए किसने कहा है कि एक ऊंट एक जीतल का था, लेकिन वह एक जीतल किसके पास था, ये आपको बताना है, ठीक है। किसने कहा है? लेनपुल लेनपुल ने, अमीर खुसरो ने, इसामी ने या फिर बर्नी ने? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या रहने वाला है? इससे पहले हमने बुक देखी थी, इससे पहले हमने क्या देखी थी? एक बुक देखी थी, कौन सी? तारीख ए फिरोज शाही। कौन सी? तारीख ए फिरोज शाही में ही ये आपको देखने को मिलता है। तो देखा है अलाउद्दीन खिलजी की बाजार व्यवस्था की आलोचना करते हुए किसने कहा है कि एक ऊंट एक जीतल का था, लेकिन वह एक जीतल किसका था? तो तारीख ए फिरोज शाही में देखने को मिलता है, किसने कहा है? बर्नी ने कहा है। किसने? बर्नी ने कहा है, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है। यहां दे रखा है किस सुल्तान ने सर्वप्रथम राजस्व संबंधी नियमों में सुधार किए थे? तो राजस्व संबंधी नियमों में सुधार कौन कर रहा है? यही तो कर रहा है ना बाजार व्यवस्था में। और बहुत सारे जो आ, कह सकते हैं नियम है वो यहां पर लेके आएगा कौन? अलाउद्दीन खिलजी। इसीलिए इसे प्रसिद्ध शासक कहा जाता है खिलजी वंश का। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है व्यापारियों को परमिट या लाइसेंस कौन अधिकारी जारी करता था? व्यापारियों को जो परमिट दिया करता था वो कौन सा अधिकारी दिया करता था, ये आपको बताना है। पहला दे रखा है मुहतसिब बरीद या परवाना नबीस या दे रखा है सहन ए मंडी। ये सहन ए मंडी जो है वो क्या था? ये जो था वो कह सकते हैं अन्न से अलावा जो अन्न होता है खाने का, उससे अलावा जो वस्तुएं मेवा वगैरह हुआ करती थी, ठीक है, ये वगैरह को जो देखा करता था वो कौन देखा करता था? मेवाओं वगैरह के लिए।
मेवाएं हैं, ठीक है, मेवाएं हो जाते हैं, मसाले हो जाते हैं, मेवाएं हो जाते हैं, मसाले वगैरह हो जाते हैं, ठीक है, और भी खाने के सामान हो जाते हैं। सिर्फ अन्न को छोड़कर, अन्न को छोड़कर बाकी सबको कौन देखा करता था? शाहान ए मंडी देखा करता था, ठीक है। तो बात करते हैं, ये देखा है परमिट कौन जारी करता था? जो परमिट जारी करता था वो करता था परवान। कौन? परवाना नसीब। कौन? परवाना नसीब जो करता था वो परमिटों को जारी करता था। तो ध्यान रखना, पासे परमिट और पासे परवाना नबीस। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और मुहस्सिब कहाँ गया? रजिया सुल्तान कहाँ से आ गया? रुकिएगा थोड़ा सा, हाँ ठीक है, ये हो गया। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, सर्वप्रथम किसने जमींदार शब्द का प्रयोग किया था? जमींदार शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? क्योंकि जमींदार जो थे उनसे भूमि को छीन लिया था, ठीक है, उनसे भूमि को छीन लिया था जो उन्होंने कर के अनुसार लोगों से छीन रखी थी, है ना। उसको किसने छीना था? उसको अलाउद्दीन खिलजी ने ही छीना था। और उनको किस पर? टैक्स पर दिया था। फिर किस पर दिया था? टैक्स पर दिया था और राजस्व वसूला था उससे, ठीक है। तो इस प्रकार से इसने सभी तरीके से क्या किया था, धन को इकट्ठा करने की कोशिश की थी और अपने राज्य की सेना की बढ़ोतरी की थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है किस सुल्तान ने निरंकुशता के सिद्धांत, निरंकुशता के सिद्धांत को मजबूत आधार प्रदान किया? निरंकुशता, निरंकुशता के सिद्धांत को मजबूत आधार किसने प्रदान किया? तो आप कह सकते हैं किसने किया था भाई? अलाउद्दीन खिलजी ने ही किया था। किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने ही किया था। किस सुल्तान ने निरंकुशता के सिद्धांत को मजबूत आधार किसने किया था? बड़ी सेना किसने बनाई थी? बात करते हैं सबसे बड़ी सेना, ठीक है, इन्होंने मंगोलों के आक्रमण के लिए बचने के लिए बनाई थी, बहुत सारे टैक्स भी लगाए थे, ये हम बहुत बहुत समय से पढ़ते हुए आ रहे हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी। आगे बढ़ते हैं, यहां रखा है जमात खाना मस्जिद। क्या है? जमात खाना मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? जहां पर खाना देखने को मिले लगा देना क्या, खाना कहां से मिलेगा? बाजार से। तो बाजार से अलाउद्दीन खिलजी है ना, बाजार से अलाउद्दीन खिलजी हो जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। बलबन तो होगा नहीं क्योंकि बलबन पहले ही है, इसमें गुलाम वंश में। अलाउद्दीन जलालुद्दीन खिलजी पहले ही आ गया, ये तो बहुत निर्दयी था तो ये तो कुछ होगा नहीं। इल्तुतमिश पहले ही आ गया, ठीक है, तो ये तो होगा नहीं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है दीवाने मुस्तकराज का कार्य क्या था? दीवाने मुस्तकराज का कार्य क्या था?
बाजार में भ्रष्टाचार को रोकने का पहल करना, बिल्कुल नहीं। किसानों को बकाया भू राजस्व वसूल करना या फिर बाजार में कम तोलने वालों को दंड देना, बिल्कुल नहीं। उपयुक्त सभी, बिल्कुल नहीं। इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा किसानों को बकाया भू राजस्व वसूलना। कौन सा? जो दीवाने मुस्तकरात था उसका कार्य जो हुआ करता था, बाजार में कौन आते हैं? किसान ही तो आते हैं, तो उनसे क्या करना था? किसानों से बकाया भू राजस्व वसूलना था। ठीक है, किसानों से बकाया जो बचता था, भूमि से तो ले ही लिया, भूमि से तो ले ही लिया, बाकी जो बाजार में आएंगे उसका टैक्स कौन देगा? उसका टैक्स कौन देंगे? किसान ही देंगे। तो किसानों को बकाया भू राजस्व वसूलने के लिए इस विभाग की स्थापना की गई थी, दीवाने मुस्तक राज की। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है हिंद का तोता, या फिर कह सकते हैं आ, हिंद का तोता, या फिर इसे क्या कह सकते हैं, तूतिए ए हिंद, है ना, तूतिए ए हिंद, हिंद का तोता या फिर तूतिए, तूतिए ए हिंद किसे कहा जाता था? पहले देखा है इसामी को, बर्नी को, या फिर अमीर हसन को, या फिर अमीर खुसरो को। राइट आंसर क्या होगा? तूतिए ए हिंद और हिंद का तोता किसे कहते थे? अमीर खुसरो को कहा जाता था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ये तो बहुत इजी है, सभी को पता है। राशन कार्ड प्रणाली का जन्मदाता कौन, कौन सा शासक था? राशन कार्ड प्रणाली का जन्मदाता कौन सा शासक था? पहला दे रखा है अलाउद्दीन खिलजी, बलबन, इल्तुतमिश, जलालुद्दीन। राइट आंसर क्या होगा? राशन कार्ड की प्रणाली का जन्मदाता कौन था? आपको पता है राशन कार्ड की प्रणाली कौन? जो भाई बाजार बनाएगा, ठीक है, जो बाजार बनाएगा वही क्या देगा? जो लोग गरीब मरेंगे, टैक्स तुमने इतना बढ़ा दिया है ना, टैक्स इतना लगा दिया, जो लोग गरीब हैं वो कहाँ से देंगे, है ना, और जो चराई वगैरह करते हैं वो कहाँ से देंगे? तो इसलिए इसने क्या लगाया, एक राशन कार्ड भी बनवाए थे। क्या बनाए थे? राशन कार्ड बनवाए थे गरीब लोगों के लिए, धन अक्सर कह सकते हैं अन्न देने के लिए। तो राशन कार्ड प्रणाली का जन्मदाता किसे कहा जाता है? अलाउद्दीन खिलजी को, बलबन को, इल्तुतमिश को, या फिर जलालुद्दीन को। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी को। आगे दे रखा है हिंद का शादी, हिंद का शादी किसे कहा जाता है? हिंद का शादी किसे कहा जाता है? पहले देखा अमीर खुसरो, फिर देखा है निजाम मुल्क, अमीर हसन, ये फिर अला, अला उल मुल्क। राइट आंसर क्या होगा? हिंद का शादी।
हाँ बताइएगा, हिंद का सादी किसे कहा जाता था? में कंफ्यूज, ठीक है भी, हिंद का सादी किसे कहा जाता था? ठीक है, मेरा भी सही लग रहा था। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अमीर हसन को। किसको? अमीर हसन को कहा जाता था हिंद का शादी। ठीक है, हिंद का शादी किसे कहते थे? अमीर हसन को कहा जाता था। इसकी आपको ट्रिक बना लेना है और याद कर लेना है। आगे बढ़ते हैं। दे रखा है अलाउद्दीन ने निर्माण करवाया था। अलाउद्दीन ने किसका निर्माण करवाया था ये आपको बताना है। पहले दे रखा है हजार, हजार शितून का, हजार शितून का, हजार शितून, यहां पर देखो हजार शितून है ना, हजार शितून का, हजार शितून कैसे हो जाएगा? हजार शितून नहीं, यहां पर होगा हजार खंभों का महल। ठीक है, किसका होगा? हजार खंभों का महल, हजार खंभों का महल। ये हजार सितून जो दे रखा है इसका मतलब है हजार खंभों का महल। हौज खास और अलाई दरवाजा का, इन सबका निर्माण किसने करवाया था? इन सबका जो निर्माण करवाया था वो तुम्हारा कौन हो जाता है? वो हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द। इन सभी का निर्माण इसने करवाया था। ठीक है, वही बात करते हैं यहां पर जमयत खान मस्जिद। कौन सी? जमयत खान मस्जिद। जमयत खान मस्जिद का निर्माण भी कौन करवाता है? यही करवाता है। ठीक है, जमियत खान मस्जिद का निर्माण भी यही करवाता है। और यहीं पर एक और है, वो है सीरी का किला। किसका है? सीरी का किला। सीरी का किला भी क्या करवाता है? यही बनवाता है। बस इतना ही आपको याद रखना है। ठीक है, बस इतना ही आपको क्या करना है, स्थायी स्थायी सेना का निर्माण करवाता है, नकद वेतन देता है। ठीक है, जो पहले की जो प्रथा चलती थी वो कौन सी थी? वो ऐसा था कि अगर कोई सैनिक, कोई सैनिक बनता था, ठीक है, कोई सैनिक बनता था तो उसके लिए तनख्वाह नहीं दी जाती थी, एक खेत का टुकड़ा दे दिया जाता था कि उस पर आप करिए और खाइए। ठीक है, मगर जो अलाउद्दीन खिलजी आता है इसको समाप्त कर देता है। ठीक है, इसको समाप्त कर देता है और ये नकद पैसे देने की प्रथा चला देता है ना। नकद पैसे देता है मतलब कह सकते हैं नकद, नकद वेतन देने की प्रथा कौन चलाता है? अलाउद्दीन खिलजी ही चलाता है, है ना। स्थायी सेना का निर्माण कौन करता है? अलाउद्दीन खिलजी ही करता है। बाजार नियंत्रण कार्यवाही कौन करता है? अलाउद्दीन खिलजी ही करता है। ठीक है, ये बहुत ही भूमिका बहुत ही अच्छी है, इनको आपको याद रखना है। ठीक है।
बस इतना ही है। घोड़े दागने की प्रथा वो मैंने बता ही दी आपकी, ठीक है। और कौन सी हो जाती है, सैनिकों का हुलिया, ये भी हमने देख लिया, ठीक है। बस इतना ही है और कुछ नहीं इसमें। अगर यहाँ से पूछेगा तो इतना ही पूछेगा। और हाँ, इसका और एक पूछ सकता है, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है बस, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी का मूल नाम क्या था, है ना, इसका जो मूल नाम था वो कौन था, इसका मूल नाम अली भी कहा जाता है और गुरसब्बा भी कहा जाता है, गुरसप्पा, ठीक है, गुरसप्पा भी कहा जाता है। बस इतना ही आपको याद रखना है, ज्यादा याद नहीं रखना है, ठीक है। जो मैंने बता दिया बस इतना ही याद रखना है। इसमें से ही आपका अगर पूछेगा अलाउद्दीन खिलजी से, क्योंकि पूछना तो है ही, एक दो क्वेश्चन बनेगा यहाँ से, ठीक है। वैसे तो पांच क्वेश्चन बनेंगे गुलाम वंश से, तो गुलाम वंश को अच्छी प्रकार से रट लेना है, पांच क्वेश्चन की बात है, ठीक है। पांच क्वेश्चन यहाँ से बनने वाले हैं। लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को रिस्पॉन्स जरूर देना है, वीडियो को शेयर कर देना है, ठीक है। लाइक सभी को करके जाना है जो लोग यहाँ पर देख रहे हैं। और जिसको पीडीएफ डाउनलोड करना है रिवाइज के लिए, ठीक है, रिवाइज के लिए क्या करना है, पीडीएफ डाउनलोड करना है। वो कहाँ से डाउनलोड करेंगे, W W W paper hacker dot in पे जाओगे, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है साइट का वहां, और यहाँ पर पट्टी भी चल रही है, ठीक है, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो जाकर। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।